हेलो, नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल, गुड मॉर्निंग दोस्तों। g_s WALE BHAIYA आपका हार्दिक स्वागत एवं अभिनंदन करते हैं। तो दोस्तों हम लोग पॉलिटी का सेक्शन पढ़ रहे थे। पॉलिटी में आज हम लोगों का मंत्रिपरिषद और मंत्रिमंडल का चैप्टर है, जिसमें हम लोग इसमें विभिन्न अंतर पढ़ेंगे। इसके पहले हम लोग इसके बारे में पढ़ चुके हैं, लेकिन एक ये स्पेशल सेशन इसलिए है क्योंकि मंत्रिपरिषद और मंत्रिमंडल में हम लोगों को अमूमन कंफ्यूजन बना रहता है और आज के बाद आप लोगों का सारा कंफ्यूजन दूर हो जाएगा। तो दोस्तों अब हम लोग ये समझते हैं मंत्रिपरिषद और मंत्रिमंडल होती क्या है। मंत्रिपरिषद और मंत्रिमंडल में हमको पहले ये चीज ध्यान देनी है कि मंत्रिपरिषद जो होती है ये संख्या बल में बड़ा निकाय होता है और मंत्रिमंडल जो होता है इसमें मंत्रियों की संख्या कम होती है, लेकिन ये गुणवत्तापूर्ण संस्था हो सकती है। इसको हम इस तरीके से समझ सकते हैं। मतलब संख्या तो ज्यादा मंत्रिपरिषद की होती है, मंत्रिपरिषद में अमूमन 60 से 70 मंत्री होते हैं, लेकिन मंत्रिमंडल में 15 से 20 मंत्री होते हैं। ये लघु निकाय है। संख्या की दृष्टि से मंत्रिपरिषद ज्यादा बड़ी होती है, लेकिन अगर देखें कार्य की प्रभाविता के दृष्टिकोण से जिसका प्रभाव ज्यादा होता है वो मंत्रिमंडल होती है। ठीक है, क्योंकि मंत्रिमंडल में केवल, क्योंकि कैबिनेट मन, मतलब कैबिनेट में या मंत्रिमंडल में केवल कैबिनेट मंत्री शामिल होते हैं और पीएम भी शामिल होते हैं। ठीक है, पीएम और अन्य कैबिनेट मंत्री जो होते हैं मंत्रिमंडल में शामिल होते हैं, इसीलिए इसकी गुणवत्ता बढ़ जाती है, मतलब पावरफुल हो जाता है ये। हालांकि संख्या ज्यादा मंत्रिपरिषद में होती है और मंत्रिपरिषद में कैबिनेट मंत्री भी होते हैं, राज्य मंत्री भी होते हैं, उपमंत्री भी होते हैं, लेकिन जो प्रमुख निर्णय लिए जाते हैं मंत्रिमंडल के माध्यम से लिए जाते हैं और उसको मंत्रिपरिषद क्या करती है, लागू करवाती है। ठीक है, इस तरीके से समझेंगे तो कंफ्यूजन दूर रहेगा। अब मंत्रिपरिषद क्या होता है? मंत्रिपरिषद या सरकारी कार्यों के लिए एक साथ बैठक नहीं करती है। हम लोग अमूमन देखते होंगे कि कोई महत्वपूर्ण कार्य पड़ जाता है तो मंत्रिमंडल की मीटिंग हो रही है। मंत्रिमंडल में कौन-कौन शामिल होते हैं? प्रधानमंत्री शामिल हो गए, राजनाथ सिंह शामिल हो गए, अमित शाह शामिल हो गए, निर्मला सीतारमण शामिल हो गई, मतलब जो प्रमुख मंत्री होते हैं ना वो शामिल होते हैं। मतलब ये एक लघु निकाय है और एक निकाय की तरह काम करती है मंत्रिमंडल। यह सामान्यतः हफ्ते में एक बार बैठक करती है, लेकिन मंत्रिपरिषद के बारे में इसका कोई प्रावधान नहीं है कि ये एक साथ बैठक कब करेगी क्या नहीं करेगी, ये नहीं कुछ है कि मतलब इसमें यह है कि सरकारी कार्यों के लिए एक साथ बैठक नहीं करती है और इसका कोई सामूहिक कार्य नहीं है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान देना है। मंत्रिपरिषद का कोई सामूहिक कार्य नहीं है, लेकिन सामूहिक उत्तरदायित्व तो है लोकसभा के प्रति। बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान देना है दोस्तों। 75(3 के तहत लोकसभा के प्रति सामूहिक उत्तरदायित्व मंत्रिपरिषद रखती है, लेकिन सामूहिक कार्य मंत्रिपरिषद का कोई निश्चित नहीं है दोस्तों। ठीक, बहुत इंपॉर्टेंट है। और मंत्रिमंडल का क्या है कि मंत्रिमंडल महीने में, अ, सॉरी, सप्ताह में एक बार बैठक करती है और सरकारी कार्य के संबंध में निर्णय लेती है। निर्णय कौन ले रही है? मंत्रिमंडल। इसीलिए तो गुणवत्तापूर्ण संस्था हो गई, इसीलिए तो महत्वपूर्ण संस्था हो गई मंत्रिमंडल। और क्योंकि पीएम शामिल होते हैं और प्रमुख मंत्री पंद्रह से बीस मंत्री शामिल होते हैं, जो मंत्रालय के, के प्रमुख होते हैं वो शामिल होते हैं। इसके कार्यकलाप सामूहिक होते हैं, इसके कार्यकलाप सामूहिक होते हैं, मतलब ये सामूहिक रूप से कार्य करती है, लेकिन सामूहिक उत्तरदायित्व लोकसभा के प्रति किसका होता है? मंत्रिपरिषद का होता है, ठीक है। लेकिन मंत्रिपरिषद सामूहिक रूप से कोई कार्य नहीं करती है, ठीक है। यहां पर यह चीज समझने वाली जरूरत है, ठीक, ध्यान दीजिएगा। और इसे सभी शक्तियां प्राप्त हैं परंतु कागजों में। अब देखिए मंत्रिपरिषद का हम लोग देखते होंगे कि हमारे संविधान के विभिन्न अनुच्छेदों में पचहत्तर तीन में मिल जाता है, अनुच्छेद चौहत्तर में भी मिल जाता है, तिरपन एक से भी आ जाता है, अभी देख लेंगे उसको सबको, ठीक है। वहां पर आ जाता है मंत्रिपरिषद के बारे में प्रावधान, लेकिन कागजी रूप में प्राप्त है। लेकिन जो प्रमुख निर्णय लेती है कौन लेती है? अभी यही लिखा है ना, प्रमुख निर्णय लेती है मंत्रिमंडल लेती है प्रमुख निर्णय, है कि नहीं? तो इसको लोक मंत्रिपरिषद को कागजी में ही, कागजों में ही सभी शक्तियां प्राप्त होती हैं, लेकिन महत्वपूर्ण निर्णय मंत्रिमंडल करती है। मतलब ये वास्तविक रूप से मंत्रिपरिषद की शक्तियों का प्रयोग करती है और उसके लिए कार्य करती है। मतलब अच्छा, इसीलिए कहते हैं जैसे संसद है, हम लोगों को लगता है संसदीय प्रणाली में बहुत सब कुछ संसद करती है, ऐसा नहीं है, सारे काम मंत्रिमंडल करती है, ठीक है, ये ध्यान देना है, ठीक। मतलब हम लोगों को लगता है बड़े में संसद करती है, ठीक है, संसद के भीतर कौन होते हैं? पक्ष के भी होते हैं, सरकार के भी होते हैं और विपक्षी के भी होते हैं, ठीक है। और उसमें ज्यादातर जो सरकार में होते हैं वो करते हैं, और उस सरकार में हम लोगों को लगता है कि मंत्रिपरिषद होती है वो करती है, लेकिन अब उस सरकार में ही एक मंत्रिपरिषद हो जाती है और एक मंत्रिमंडल हो जाती है, कुछ लोगों का समूह हो जाता है मंत्रिमंडल, मंत्रिमंडल प्रमुख कार्य करती है। अब लेकिन उसी मंत्रिमंडल में जो सर्वप्रमुख हो जाता है प्रधानमंत्री हो जाता है, इसीलिए भारत में प्रधानमंत्री सर्वाधिक शक्तिशाली हो जाता है, तो ठीक है, उसका जो मन करता है वो कर सकता है, ठीक है, ये चीज हमको ध्यान देनी है। इसलिए मंत्रिमंडल मंत्रिपरिषद से ज्यादा गुणी, ज्यादा कार्य, ज्यादा जो है कार्य करती है और ज्यादा निर्णय भी लेती है, ठीक है, ये ध्यान देना है। ये हो गया। पांचवा है, इसके कार्यों का निर्धारण मंत्रिमंडल करती है। अब मंत्रिमंडल मंत्रिपरिषद के कार्यों का निर्धारण कर देती है। जैसे मंत्रिमंडल ने कोई निर्णय लिया, अब मंत्रिपरिषद को कार्य दे दी, आप लोग इस इन चीजों को, इन चीजों, इन, इन चीजों पर आपको ये कार्य करना है, ये मंत्रिमंडल मंत्रिपरिषद को दे सकती है कार्य, ठीक है। और मंत्रिमंडल क्या है? मंत्रिमंडल मंत्रिपरिषद को राजनैतिक निर्णय लेकर निर्देश देती है तथा ये निर्देश सभी मंत्रियों पर बाध्यकारी होते हैं। अब अमित शाह हो गए, राजनाथ सिंह हो गए, निर्मला सीतारमण हो गई, किरण रिजिजू हो गए, और कौन हो गए, मोदी हो गए, है कि नहीं। अब ये लोग मंत्रिमंडल की जो प्रमुख बैठक होगी उसमें जो निर्णय लेंगे भैया वो तो बाध्यकारी होगी, जाहिर सी बात है, है कि नहीं, मंत्रिपरिषद पर बाध्यकारी होगी और ये निर्णय लेंगे कि मंत्रिपरिषद को क्या करना है क्या नहीं करना है, ठीक, ये ध्यान देना, ठीक है। अब सिक्स्थ है, यह मंत्रिमंडल के निर्णयों को लागू करती है, ठीक है। अब मंत्रिमंडल ने यहां निर्णय लिया, मंत्रिमंडल ने यहां निर्देश दिया कि कैसे कैसे कार्य करना है, तो जैसा मंत्रिमंडल निर्णय लेगी, जैसा मंत्रिमंडल मंडल निर्देश देगी, वैसा ही मंत्रिपरिषद कार्य करेगी, ठीक है, वैसे ही मंत्रिपरिषद निर्णयों को लागू करेगी, ठीक है, ध्यान देना है।
इसीलिए मंत्रिपरिषद क्या हो जाती है, कम ताकतवर हो जाती है। और मंत्रिमंडल, क्योंकि मंत्रिमंडल होता है वो, उसमें कम सदस्य होते हैं लेकिन पावरफुल होते हैं, ठीक है, ये ध्यान देना। और इसमें मंत्रिपरिषद में सब लोग होते हैं, राज्य मंत्री भी होते हैं, उप मंत्री भी होते हैं, कैबिनेट मंत्री भी होते हैं, लेकिन उनके साथ अन्य मंत्री भी होते हैं, ठीक है, ध्यान देना है। अब इसमें जैसे हम लोग घर का ले सकते हैं, घर में मंत्रिपरिषद में निर्णय तो सब घर वाले मिलकर लेते हैं, लेकिन मंत्रिपरिषद में मम्मी भी हैं, पापा भी हैं, भैया भी हैं, भाई भी हैं, चाचा के लड़के भी हैं, भतीजे भी हैं, ये सब हैं, सब लोग हैं, ठीक है। लेकिन मंत्रिमंडल में कौन हो गया, मम्मी हो गए, पापा हो गए, चाचा हो गए, चाची हो गई, ये मंत्रिमंडल हो गया, समझ लीजिए। प्रमुख निर्णय वही लेंगे, ठीक है। इसको इस तरीके से रिलेट करके पढ़ लेंगे तो चीजें क्लियर हो जाएंगी, ठीक है, ये ध्यान देना है। अब देखिए सेवेंथ है, यह एक संवैधानिक निकाय है। मतलब मंत्रिपरिषद क्या है, संवैधानिक निकाय। क्यों? क्योंकि चौहत्तर में, अनुच्छेद पचहत्तर में, अनु-, अनुच्छेद तिरपन एक से भी आता है, ठीक है, आता है, तो ये संवैधानिक निकाय हो जाता है, मतलब संविधान में इसके बारे में कहा गया। जैसे, जैसे अनुच्छेद तिरपन एक में क्या कहा गया कि संघ की कार्यपालिकाई शक्ति राष्ट्रपति में निहित होगी और वह इसका प्रयोग स्वयं या अपने अधीनस्थ अधिकारियों के माध्यम से करेगा। तो स्वयं करेगा और अपने अधीनस्थ अधिकारियों के, तो वो अधीनस्थ अधिकारी कौन है, मंत्रिपरिषद हो जाती है, ठीक है, मंत्रिपरिषद भी हो जाती है वो अधीनस्थ अधिकारी, ठीक है। तो यहां से तिरपन एक से इसका संवैधानिक प्रावधान मिल जाता है। और अनुच्छेद चौहत्तर में क्या है कि राष्ट्रपति मंत्रिपरिषद को दिए गए सलाह के अनुसार कार्य करेगा। या ये बयालीसवें संविधान संशोधन तक था कि मंत्रिपरिषद के निर्णय को राष्ट्रपति द्वारा लागू करना बाध्य होगा, लेकिन चौवालीसवें संविधान संशोधन 1978 में इसमें एक बार पुनर्विचार की शक्ति दे दी गई है कि नहीं, तो पुनर्विचार की शक्ति दे दी जाती है कौन से, चौवालीसवें संविधान संशोधन 1978 के तहत। ये सब चीजें हम लोग पहले पढ़ चुके हैं, ठीक है। तो वहां से हमको एक मंत्रिपरिषद का प्रावधान आ जाता है। फिर अनुच्छेद 75 में क्या आ जाता है, अभी हम लोग देखें अनुच्छेद 75 के तीन में क्या लिखा है कि मंत्रिपरिषद सामूहिक रूप से लोकसभा के प्रति उत्तरदायी होती है और मंत्री व्यक्तिगत रूप से राष्ट्रपति के प्रति उत्तरदायी होता है। तो ये तीन अनुच्छेदों में हमको मंत्रिपरिषद का प्रावधान मिलता है, अनुच्छेद तिरपन एक, अनुच्छेद चौहत्तर और अनुच्छेद पचहत्तर, ठीक है, ये ध्यान देना। तो ये क्या हो गई, एक संवैधानिक निकाय हो गई, ठीक, ये हो गया। अब इसे संविधान के अनुच्छेद तीन सौ बावन में अनुच्छेद उन्नीस सौ अठहत्तर के चौवालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा शामिल किया गया, अतः यह संविधान के मूल स्वरूप में शामिल नहीं थी। मतलब जो मंत्रिपरिषद थी वो संविधान के मूल स्वरूप में शामिल थी अनुच्छेद तिरपन एक, चौहत्तर, पचहत्तर के तहत, पचहत्तर तीन के तहत, लेकिन मूल स्वरूप में मंत्रिमंडल शामिल नहीं थी। मंत्रिमंडल को शामिल किया गया था जब इंदिरा गांधी के द्वारा आपातकाल लगाया गया था, तो उसके बाद जो चौवालीसवां संविधान संशोधन 1978 को मोरारजी देसाई की सरकार में लाया गया और उसमें यह कहा गया कि मंत्रिमंडल का प्रावधान किया गया। मंत्रिमंडल शब्द को केवल एक बार जोड़ा गया और केवल एक ही बार संविधान में वर्णित है, ठीक है, मंत्रिमंडल शब्द, और उस मंत्रिमंडल की लिखित परामर्श पर ही आपातकाल को लागू किया जा सकता है, इसलिए अनुच्छेद तीन सौ बावन के तहत इसको जोड़ा गया मंत्रिमंडल शब्द को, ठीक है। यहां से ये ध्यान देना है, मतलब इस संविधान के मूल स्वरूप में नहीं थी, ठीक है, ये ध्यान देना है। और हम लोग पहले देख चुके हैं कि जो मंत्रिमंडल का निर्णय, मंत्रिमंडल का निर्णय होता है मंत्रिपरिषद लागू करवाती है और मंत्रिपरिषद द्वारा निर्णयों के अनुपालन की देखरेख करती है। मतलब मंत्रिपरिषद जो है निर्णयों को कैसे लागू कर रही है इसकी देखरेख कौन करेगी? मंत्रिमंडल करेगी, ठीक है, मंत्रिपरिषद की देखरेख, ठीक, ये हो गया। अब इसमें ये सब चीजें हो गई। अब इसमें ये देखते हैं इसका आकार और वर्गीकरण संविधान में वर्णित नहीं है, ठीक है। हम विभिन्न प्रकार के संवैधानिक संशोधनों से कर सकते हैं लेकिन संविधान में वर्णित नहीं है। इसके आकार का निर्धारण प्रधानमंत्री समय और स्थिति को देखकर करते हैं मंत्रिपरिषद का, ठीक, ये हो जाता है। ये ब्रिटेन में विकसित की गई संसदीय व्यवस्था के आधार पर त्रिस्तरीय निकाय के रूप में वर्गीकृत है। त्रिस्तरीय, ठीक है, कैबिनेट मंत्री हो गए, राज्य मंत्री हो गए, उपमंत्री हो गए, ठीक, ये सब हो गए। हालांकि इसे विधायी मंजूरी प्राप्त है, अतः वेतन एवं भत्ते अधिनियम उन्नीस सौ बावन में मंत्री को मंत्रिपरिषद का सदस्य बताया गया है, चाहे उसे जिस नाम से भी पुकारा जाए। इसमें उपमंत्री भी शामिल होते हैं, ठीक है, ये चीजें हो गई। अब इसमें देख लेते हैं अनुच्छेद तीन सौ बावन में इसकी व्याख्या की गई है। अनुच्छेद तीन सौ बावन राष्ट्रीय आपातकाल के दौरान युद्ध, बाह्य आक्रमण और सशस्त्र विद्रोह, ठीक, ये हो गया। इसमें क्या व्याख्या की गई है कि प्रधानमंत्री व अन्य कैबिनेट मंत्रियों की परिषद जिन्हें अनुच्छेद पचहत्तर के अंतर्गत नियुक्त किया गया है, ठीक है, अनुच्छेद पचहत्तर में क्या कहा गया कि राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री एवं अन्य मंत्रियों की नियुक्ति करेंगे, ठीक है, लेकिन अन्य मंत्रियों की नियुक्ति प्रधान राष्ट्रपति प्रधानमंत्री की सलाह पर करते हैं। तो वही कह रहा है ये कि जिन्हें अनुच्छेद पचहत्तर के अंतर्गत नियुक्त किया गया है, इसके कार्यों व शक्तियों का विवरण नहीं दिया गया है। दूसरे शब्दों में हमारी राजनैतिक प्रशासनिक व्यवस्था ब्रिटेन के संसदीय परंपराओं पर आधारित है। मतलब मंत्रिमंडल और मंत्रिपरिषद की व्यवस्था जो है ब्रिटेन के संविधान पर, ब्रिटेन की राज व्यवस्था के आधार पर आधारित है, ठीक है, ये चीज ध्यान देनी है। यह सामूहिक रूप से, मतलब मंत्रिपरिषद सामूहिक रूप से लोकसभा के प्रति उत्तरदायी है, लेकिन सामूहिक रूप से इसका कोई कार्य नहीं, ठीक है, यह ध्यान देना है। और यह मंत्रिपरिषद को, मतलब मंत्रिमंडल मंत्रिपरिषद की लोकसभा के प्रति सामूहिक जिम्मेदारी को लागू करवाती है। कैसे लागू करवाती है? निर्देश देती है कि आप कार्य करें कि नहीं करें, है कि नहीं, निर्णय लेती है उसको लागू करवाती है, और जो निर्णय लेती है इसकी निगरानी करती है कि मंत्रिपरिषद कैसे कर रही है कैसे नहीं कर रही है, और फिर इस प्रकार से इसकी सामूहिक उत्तरदायित्व का निर्धारण करवाती है। कौन? मंत्रिमंडल करवाती है। किसका करवाती है? मंत्रिपरिषद का, ठीक है। तो दोस्तों इस तरीके से उम्मीद है आपको मंत्रिमंडल और मंत्रिपरिषद के बारे में सब कुछ बहुत अच्छे से क्लियर हो जाएगा। घर का, घर का, घर का एग्जाम्पल लेके समझ लेंगे तो बहुत आसानी से क्लियर हो जाएगा, ठीक है। जैसे मंत्रिमंडल में मम्मी पापा चाचा चाची हो गए बस, है कि नहीं। अगर दादा दादी है, नाना नानी है, दादा दादी हो गए तो वो भी शामिल हो जाएंगे, ठीक है, तो ये हो जाएंगे। और बाकी मंत्रिपरिषद में सब लोग शामिल हो जाएंगे, मम्मी पापा चाचा चाची भैया भाभी हैं, हम आप भतीजे भतीजी सब लोग शामिल हो जाएंगे इसमें, ठीक है, ये सब चीजें हो जाएंगी, ठीक। तो इस तरीके से उम्मीद करते हैं आपको सेशन पसंद आया होगा। सेशन को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं अगले सेशन में। जय हिंद, जय भारत।